कुछ दिनों पहले मेरे पास एक क्वेश्चन आया कि भैया मुझे अपने Private पार्ट को कैसे धोना चाहिए, मुझे यही नहीं पता है। प्राइवेट एरिया के बाल हटाने के बाद कैक्टस टाइप के हेयर निकलते हैं। मैं कैल्विन क्लाइन का अंडरवेयर पहनता हूँ फिर भी मेरे बॉल स्क्वीज होते हैं, ऐसा क्यों? Hey guys, what's up, welcome back to my YouTube channel, I am Ankit. लड़कों की लाइफ भी इजी नहीं है, जितनी डिफिकल्ट लड़कियों की लाइफ होती है उससे कहीं ज्यादा हम लड़कों की होती है। आए दिन हमें ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है कि हमारी लाइफ को और ज्यादा डिफिकल्ट बनाती है। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कुछ ऐसी ऑकवर्ड boys problem जो कि हम लड़के एवरीडे फेस करते हैं बट हम पूछने से डरते हैं। तो आज मैं उन्हीं प्रॉब्लम्स के कुछ सिंपल सोल्यूशंस भी आपके साथ शेयर करूंगा, साथ साथ बहुत ही easy and effective underwear guide भी बताऊंगा, updated one. So make sure you watch this video till the end, like कर दीजिए इस वीडियो को, subscribe to my channel and yeah without wasting much time let's get started. मेरे पास कुछ दिन पहले क्वेश्चन आया कि भैया जब मैं जब मैं टॉयलेट करने के लिए पेनिस को मैंने देखा, उसके जो टिप पे मेरे अंडरवेयर के कुछ रेशे थे, वो ऐसा क्यों हुआ? वेल, ऐसा इस वजह से होता है क्योंकि हम लोगों ने बहुत ही चीप क्वालिटी का अंडरवेयर पहना होता है। कॉटन हम लोग सोचते हैं कि बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल होगा, हमारे स्वेट को अब्जॉर्ब कर लेगा, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। प्योर कॉटन का अंडरवेयर आपको बिल्कुल नहीं पहननी चाहिए। कॉटन प्लस मोडाल फैब्रिक, इस फैब्रिक के अंडरवेयर पहनने चाहिए क्योंकि माइक्रो मोडाल फैब्रिक होता है वो आपके स्वेट को अब्जॉर्ब कर लेता है। इससे आपके प्राइवेट एरिया के टिप पे जो रेशे जमा हो जाते हैं ना, वैसी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके साथ साथ बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जिम वाले जो अंडरवेयर होते हैं जो कि सिंथेटिक मटीरियल के बने हुए होते हैं वो पहनना शुरू कर देते हैं एवरीडे बेसिस में, वो भी आपको अवॉइड करनी चाहिए। कि क्या हम लोगों को रात में अंडरवेयर पहन के सोना चाहिए या रिमूव करके सोना चाहिए, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? वेल, एक्चुअली में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। अगर आप टीनेजर हैं तो आपकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन और हार्मोन्स बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होते हैं, जैसे आपके स्पर्म हेल्दी रहते हैं। बट ओवर the time जैसे ही आप ट्वेंटी एज क्रॉस करते हैं या थर्टीज़ में आते हैं तो आपकी स्पर्म की क्वालिटीज़ भी धीरे धीरे डिक्रीज होनी शुरू हो जाती है। और उनकी क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए आपको अपने प्राइवेट एरिया को ब्रीथ करने देना चाहिए, क्योंकि मोस्टली हम लोग क्या करते हैं, टाइट अंडरवेयर पहन के रखते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर बिल्कुल भी ब्रीथ करने के लिए स्पेस नहीं मिल पाती है बॉल्स को, और स्पर्म भी काफ़ी ज़्यादा हीटअप रहते हैं, गर्मी में रहते हैं, जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा डैमेज होते हैं। रात के समय आपको प्लीज़ उनको फ्री रखिए, हो सके तो अंडरवेयर रिमूव करके सोइए, प्लीज़ Sleep Commando. अदरवाइज अगर आप किसी के साथ रूम शेयर कर रहे हैं तो आप प्लीज़ बॉक्सर्स पहनिए और बॉक्सर्स के नीचे आपको अंडरवेयर बिल्कुल नहीं पहनना है। अब मेरे पास एक क्वेश्चन आया कि मैं कैल्विन क्लाइन का अंडरवेयर पहनता हूँ फिर भी मेरे जो बॉल्स हैं वो बहुत ज़्यादा स्क्वीज रहते हैं, डिस्कम्फर्ट फील होता है, ऐसा क्यों? वेल, ऐसा इस वजह से होता है क्योंकि आपने जो अंडरवेयर पहना है वो अपनी बॉडी के अकॉर्डिंग नहीं पहन रहे हैं। करेक्ट बॉडी साइज के अकॉर्डिंग आपको अंडरवेयर पहनना चाहिए, अदरवाइज आप कितना भी महंगा अंडरवेयर पहन लीजिए, आपके जो बॉल्स हैं या फिर आपको डिस्कम्फर्ट होगा ही होगा। तो अंडरवेयर को हम डिवाइड करते हैं पांच कैटेगरीज में, briefs, trunks, boxer briefs, boxers and thongs. तो briefs में जैसा हमको पता है कि स्पेस बहुत ज़्यादा कम होता है बट सपोर्ट होता है प्रॉपर्ली, तो अगर आप स्किनी हैं तो आप इसको पहन सकते हैं, कॉलेज में, स्कूल में, हर जगह आप जीन्स के नीचे पहन सकते हैं। ट्रंक्स तो हमेशा ऑलराउंडर होते हैं, चाहे आप स्किनी हैं चाहे आप फैटी हैं, इसको पहन सकते हैं। बॉक्सर ब्रीफ जैसा पता है कि काफ़ी ज़्यादा स्पेस होता है, आपको प्रॉपर सपोर्ट मिलता है, तो आप इसको शॉर्ट्स के नीचे नहीं पहन सकते हैं, बट हाँ आप ट्राउजर्स, जीन्स, अगर आपकी बॉडी स्किनी है, एथलेटिक है तो भी आप इसको पहन सकते हैं। बॉक्सर्स जैसा पता है कि बहुत ज़्यादा फ्री होता है, इसमें सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं होता है, तो आप इसको जिम में नहीं पहन सकते हैं।
अगर आप बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं तो आप इसको पहन सकते हैं, घर में पहन सकते हैं, सोते टाइम पहन सकते हैं। थॉन्ग्स क्योंकि इसमें कपड़ा बहुत कम होता है लेकिन सपोर्ट आपको प्रॉपर मिलता है, तो आप जब वर्कआउट कर रहे हैं या फिर आप खेल रहे हैं स्पोर्ट्स वगैरह में तो आप इसको पहन सकते हैं। अब बहुत सारे लड़के क्या कहते हैं कि प्राइवेट एरिया के बाल जब रिमूव करते हैं वहाँ पे कैक्टस टाइप के थिक और नुकीले बाल ग्रो होने लग जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? वेल, ऐसा इस वजह से होता है क्योंकि हम लोग प्रॉपर तरीके से हेयर रिमूवल नहीं करते हैं। प्राइवेट एरिया के पास का जो एरिया होता है वहाँ पे बाल बहुत ज़्यादा थिक होते हैं क्योंकि ऑफकोर्स हम लोग बहुत कम चीज़ें अप्लाई करते हैं, केमिकल अप्लाई करते हैं, तो वहाँ की जो हेयर क्वालिटी होती है एज़ कंपेयर टू हमारे बाल बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि जिस डायरेक्शन में आपके बाल ग्रो हो रहे हैं उसी डायरेक्शन में आपको बाल हटाने हैं। अगर आप अपोजिट डायरेक्शन में बाल को हटाएंगे आपके बाल रीग्रो होंगे, वो कैक्टस टाइप के होंगे, यानी कि बहुत ही नुकीले से होंगे और आपको बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्ट भी फील होगा। इसके साथ साथ ये प्रॉब्लम ना हो, आप हेयर रिमूवल से पहले हॉट शावर ले सकते हैं, इससे आपके पोर्स ओपन अप हो जाते हैं, बालों के जो फॉलिकल्स होते हैं वो थोड़े से ढीले हो जाते हैं, उनको रिमूव करना काफ़ी ईजी हो जाता है। अब मेरे पास एक क्वेश्चन आया कि भैया मुझे प्राइवेट एरिया को कैसे धोना चाहिए, बहुत ज़्यादा गंदी स्मेल आती है। तो मैं आपको बताता हूँ कि काफ़ी सारे लड़कों को प्राइवेट एरिया को धोना नहीं आता है। तो प्राइवेट एरिया को धोने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जो आपकी फोर स्किन होती है उसको आपको थोड़ा सा स्ट्रेच करना है और इंटीमेट वॉश अप्लाई करना है जो कि आपके पीएच बैलेंस को मेंटेन करके रखे। वहाँ पे आपको स्किन की अच्छे से मसाज करनी है, धोना है उसको, उसके बाद पानी से रिंस कर लीजिए एंड then वापस अपनी फोर स्किन को ऊपर की तरफ पुश कर दीजिए। ये है एकदम करेक्ट वे। कई लड़के क्या करते हैं, सिर्फ ऊपर ऊपर से धो लेते हैं बट अंदर की जो गंदगी होती है, फोर स्किन के अंदर की गंदगी, उसको नहीं धोते हैं। वहीं पे ही सबसे ज़्यादा जर्म्स, बैक्टीरिया और गंदगी जमा होती है। अब काफ़ी सारे लड़कों को ये प्रॉब्लम होती है, ये इनसिक्योरिटी होती है कि हमारा जो प्राइवेट एरिया है वो बहुत ज़्यादा छोटा है। इसकी वजह से हम लोग काफ़ी ज़्यादा इनसिक्योर रहते हैं कि ये भगवान ने दिया हुआ है, आप इसको कभी भी खींच के या फिर स्ट्रेच करके इसको बड़ा नहीं कर सकते हैं। ये यूजुअली इस वजह से होता है जब हम लोग पॉर्न देखते हैं तो हम देखते हैं कि उनका साइज जो है वो एट इंच है, नाइन इंच है, और हम लोग जब अपना मेजर करते हैं फोर टू फाइव इंच होता है और हम बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हैं, डिप्रेस्ड हो जाते हैं। आप इसको थोड़ा सा इल्यूजन क्रिएट कर सकते हैं ताकि वो बड़ा दिखे। इसके लिए आपको क्या करना है, फिटेड अंडरवेयर पहनना है, प्राइवेट एरिया को ऊपर की तरफ रखिए अपवर्ड डायरेक्शन में, जिससे कि एक इल्यूजन क्रिएट होता है कि हाँ you have a bigger package. So guys ये थी कुछ ऐसी ऑकवर्ड मैन प्रॉब्लम्स जो कि मुझे ऐसा लगा कि आप सबके साथ जरूर शेयर करनी चाहिए। ये कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स थी कि हम लड़के एवरीडे फेस करते हैं बट क्योंकि इतनी ज़्यादा ऑकवर्ड होती है, इतनी ज़्यादा पर्सनल होती है, हम किसी के साथ शेयर नहीं कर पाते हैं। तो मैंने उनमें से कुछ प्रॉब्लम्स को आपके साथ शेयर किया है। तो I hope कि इस वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, subscribe to my channel, press the bell notification and I will see you in my next video. Till then.